हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे पास ये एक Atomberg का Renesa plus 1400 mm का बीएलडीसी मोटर है। ये एक बिल्कुल नया फ़ैन का मोटर। इंस्टॉलेशन का टाइम से ही इस मोटर में कुछ प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से ठीक से घूम नहीं रहा है। इस मोटर में कुछ अजीब सा रिस्टार्टिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, जिसकी वजह से फुल स्पीड ले नहीं रहा है और इस मोटर में vibration भी है। तो आज के वीडियो में इस मोटर को चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है और ट्राई करेंगे इसको ठीक करने की। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। पहले इस मोटर को पावर कनेक्शन करके चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। पावर कनेक्शन हो गया, अभी पावर देके चेक करेंगे। पावर ऑन कर दिया और मोटर घूमना भी स्टार्ट हो गया। अभी मोटर में vibration आया और मोटर स्टॉप हो गया। फिर से स्टार्ट हुआ, फिर से vibration आया और फिर से बंद हो गया। और ये प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहेगा। यही इस मोटर का प्रॉब्लम है। और इस मोटर में लूज कनेक्शन का प्रॉब्लम भी नहीं है, क्योंकि वो भी चेक कर लिया गया। तो अभी इस मोटर को चेक करेंगे और देखेंगे कि इस मोटर में क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकता है। इस मोटर में मेनली पांच टाइप का प्रॉब्लम आ सकता है, जैसे लूज कनेक्शन का problem, mechanical problem, power supply का प्रॉब्लम, प्रोसेसर और मोटर ड्राइवर सेक्शन का प्रॉब्लम और सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम। और अभी डिटेल्स में एक एक करके इसको डिस्क्राइब करते हैं। पहले आते हैं लूज कनेक्शन। इस मोटर में पहले ही बता चुका हूँ कि इस मोटर में कोई लूज कनेक्शन है नहीं, उसको चेक कर लिया गया। अभी आते हैं मैकेनिकल प्रॉब्लम। इस मोटर में मैकेनिकल कोई प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि बिल्कुल स्मूथ घूम रहा है मोटर और इसमें कोई आवाज़ भी नहीं है, कोई घिसने का आवाज़ भी नहीं है। अभी तीसरा आता है पावर सप्लाई। इस मोटर में पावर सप्लाई अप्रोक्सीमेटली ठीक ही है, क्योंकि लॉजिकली अब देखेंगे अगर पावर सप्लाई का प्रॉब्लम होता, मोटर जितनी बार रिस्टार्ट हो रहा है उतनी बार आपका इंडिकेटर लाइट ग्लो करता, लेकिन इसमें हो, ऐसा हो नहीं रहा है। लेकिन फिर भी एक वोल्ट मीटर लगा के इसको चेक कर लेंगे। वोल्ट मीटर का कनेक्शन हो गया। अभी इसमें पावर दे के चेक करेंगे पावर सप्लाई ठीक है कि नहीं। पावर ऑन कर दिया और 24 वोल्ट आ रहा है और वो फ्लक्चुएट भी नहीं कर रहा है, इसलिए एज्यूम कर सकते हैं कि पावर सप्लाई ठीक ही है। अगर लोड कंडीशन में चेक कर सकते तो बेटर होता, लेकिन इसमें थोड़ा दिक्कत है, इसलिए लोड कंडीशन में चेक करना पॉसिबल नहीं है। अभी आते हैं मोटर ड्राइवर सेक्शन और प्रोसेसर सेक्शन।
इस मोटर में मोटर ड्राइवर और प्रोसेसर सेक्शन ये बॉटम सेक्शन में जो प्लास्टिक कवर है इसके अंदर है, इसीलिए ये प्लास्टिक कवर को पहले खोलेंगे। प्लास्टिक कवर को खोल दिया और इसके अंदर जो सर्किट बोर्ड दिख रहा है यही है इसका प्रोसेसर और मोटर ड्राइवर सेक्शन। इस सेक्शन बिल्कुल फिजिकली ठीक है, कोई डैमेज नहीं है और इसमें मोटर भी घूम रहा है, इसलिए मोटर ड्राइवर सेक्शन भी ओके है, इसमें कोई शॉर्टेज नहीं है, फिजिकल ठीक ही है। और प्रोसेसर सेक्शन भी ठीक है क्योंकि ये बिल्कुल कमांड ले रहा है और स्पीड कंट्रोल हो रहा है, ऑन ऑफ हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। तो फिर इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसीलिए चेक करने के लिए मेरे पास एक नया सर्किट बोर्ड है, उस नया सर्किट बोर्ड को इसमें लगा के चेक करेंगे कि वो सर्किट बोर्ड से मोटर ठीक से घूम रहा है कि नहीं। ये है नया सर्किट बोर्ड का बॉक्स जो Atomberg Renesa के लिए है। ये कंपनी से मंगाया गया ओरिजिनल सर्किट बोर्ड। ये सर्किट बोर्ड को लगाएंगे। बिल्कुल सेम दिखता है पुराना वाला बोर्ड से। अभी इसको लगाएंगे और चेक करेंगे।
नया बोर्ड का कनेक्शन हो गया। अभी मोटर को पावर देके चेक करेंगे। पावर ऑन कर लिया और मोटर अभी स्पीड टू में घूमना स्टार्ट हुआ। मोटर में कोई vibration भी नहीं है और मोटर बिल्कुल स्मूथ घूम रहा है और बंद भी नहीं हो रहा है। अभी रिमोट से कुछ कमांड देके इसको चेक करेंगे। Speed three, speed four, speed five, speed six. इस मोटर हर एक स्पीड में सही घूम रहा है। अभी इस मोटर को बार बार ऑन ऑफ करके और डिफरेंट कमांड देके चेक करेंगे और तब तक डिस्कशन करेंगे कि इस मोटर में क्या प्रॉब्लम है। इस मोटर में जब सर्किट बोर्ड चेंज किया तब मोटर बिल्कुल स्मूथ घूम रहा है। इसका मतलब यही होता है कि जो पुराना वाला सर्किट बोर्ड है उसमें प्रॉब्लम है, लेकिन जो पुराना वाला सर्किट बोर्ड उसमें लॉजिकली मोटर ड्राइवर सेक्शन और प्रोसेसर सेक्शन में कोई फिजिकल प्रॉब्लम है नहीं। उस बोर्ड में यही प्रॉब्लम है कि उस बोर्ड में जो सॉफ्टवेयर डाला गया वो सॉफ्टवेयर इस मोटर का जो फिजिकल प्रॉपर्टीज उससे मैच नहीं करता है, वो गलत है। क्योंकि एक BLDC मोटर को स्मूथली मूव कराने के लिए मोटर का कुछ फिजिकल पैरामीटर, कुछ technical parameter as a software processor में डालना पड़ता है और वही मोटर को स्मूथ घुमाता है। लेकिन जो पुराना बोर्ड है उसमें जो सॉफ्टवेयर डाला गया मे बी वो गलत है, इसीलिए मोटर स्मूथली घूम नहीं रहा है, उसमें रुकावट आ रही है। पुराना वाला सर्किट बोर्ड में अगर सही सॉफ्टवेयर डाला जाए तो ये बोर्ड भी काम करने लगेगा।
अभी मोटर का बॉटम सेक्शन में जो प्लास्टिक कवर है उसको लगाएंगे और मोटर को फिर से एक बार पावर देके चेक करेंगे।